असलाम अलेकुम चली आज के इस वीडियो के शुरुआत करते हैं और समझते हैं आप लोगों के टेंथ क्लास के दरक्षा का बुक का जो चैप्टर नमबर एट है जिसका नाम है अदब की पहचान इस चैप्टर के ओल कोशन इंसर को हलांकि इस चैप्टर को मैं अल्रेडी प कंप्लीट करेंगे ठीक है और एक चीज़ आप लोगों को हमेशा याद रखना है कि अदब के पहचान नाम के चैप्टर के राइटर यानिकि मुसनिफ कौन है डॉक्टर अब्दुलमगनी ठीक है अब बढ़ी एक कोशन इंसर की तरफ ध्यान से देखिएगा और समझेगा चलिए हाँ तो यहाँ पर ध्यान देजिए आप लोगों का सवाल स्टार्ट होता है मुक्तसिर तरीन सवलाद से यानि की अती लगो उत्रिया प्रसंट से जो सबसे पहला सवाल है वो यह है कि नहसाब में शामिल मजमून अदब की पहचान के मजमून निगार कौन है यानि यह सवाल के कहने का मतलब है ठीक है तो इसका जवाब देखिए अदब की पहचान मजमून डॉक्टर अब्दुलमगनी की तखलिक है ठीक है यानि की अदब के पहचान नाम का जो मजमून है इसको डॉक्टर अब्दुलमगनी ने लिखा है ठीक है दूसरा सवाल है डॉक् का नाम दे देना है तो यहां पर जवाब में अलड़ी दो ठोबुक का नाम देहीं दिया है अब बढ़ी अगले सवाल की तरफ सवाल नमबर चार की डॉक्टर अब्दुल मुग्जी ने किस मदर्सा और कहां तक तालीम हासिल किया ठीक है तो इसका जवाब मैं पढ़कर बता है वो अपनी मुलाजमत यहन की जॉब की शुरुआत किस कॉलेट सी की तो जॉब की शुरुआत की थी पटना कॉलेट से यही कोशन की कहने का मतलब है ठीक है अब यहां से स्टार्ट होता है अप लोग का मुखतसिर सवालात यानि की लगूतरिये परसिंजिस में आप को बार बार बताई हूं जब मैं आपक्स चैप्टर पढ़ा रही थी उस वक्त भी मैं बताई थी लेकिन कोई दिकत नहीं एक बार मैं फिर से बता दे रही हूं कि तनकीद का मतलब होता है जाच पर रख करना अगर कोई मुसंनिफ है कोई राइटर है वो कुछ लिख रहा ह क्या सही है क्या गलत है सही गलत की पहचान करना क्या कहलता है तनकीद कहलता है ठीक है तो यहां पर और जो इनसान इस सही गलत की पहचान करकर लिखता है उसको बोला जाता है तनकीद निगार ठीक है तो यहां पर जो अबदुल मुगनी है वो भी एक तनकीद निगार है औ बहुत एहम है यानि कि बिहार के विश्वस्नियत तनकीद निगारों में अब्दुल्मगनी की जो शक्षियत है उनका प्रसनालिटी यान की बैक्तित्व है बहुत जदा एहम है अब्दुल्मगनी ने मौजूदा एहद के शेर वादब और फिक्व नजर को अपनी तनकीदी कारणामों के जरिये एक्सपेंसन और इस्टेबिलिटी बक्षा है जिसके वज़ए से उन्होंने क्या किया इस पेसिक्विक नजरियात के जरिये उन्होंने बहुत काबिल कदर बढ़ंती की है अपने तनकीद निगारी में ठीक है आगे मैं पढ़ती हूँ एक मिनट एक मि पाजी नजरिया पेश किया है इक बालियत को उन्होंने अपनी तनकीद का खास मौजू बनाया है यान कि वो अपनी स्विक्रीतियों को अपने तनकीद का खास मौजू टॉपिक बनाया जिंदगी और अदब के तालुक से वह एक मखसूस तनकीदी वह आगे मैं पढ़ती ह ये दूसरे सवाल की कि अदब की पहचान पर मुखता सर रौस नहीं डालिये अब यहां पर आप लोगो को बताना है कि अदब की पहचान किसे कहते हैं ठीके तो चलिए इसका जवाब हम लोग देखते हैं यहां से स्टार्ट है कि एक मखसूस नौईद की तहरीर को हम दोनों पाया जाता है यानि अदब के तालुक से जो भी खाम मवाद या वसायल हो सकते हैं और वही मौद जब तखली की सकल इक्टियार करते हैं तो किसी खास मौज़ों और हैएत के हामिल हो जाते हैं बालफास देगर हम यूँ कह सकते हैं कि अदब के लिए कुछ खास मौ इस Ilだ जार उन शनाफ से बाहर में वादब के जुए होगल किते हैं आगे बढ़ें तिसरे सवाल की तरफ तिसरा सवाल है कि अदब की पेचान के हुआले से अदब के मुक्तसर तारीफ कीजिए यहां पर अदब की पहँआन के हवाले से आप लोगों को बताना है की अदब किसे कहते हैं इसका तारिफ व्यान करना है ठीचे तो अब देखिए यहां से जवाब इस्टार्ट है कि जब कोई फंकार अपने फंका कोई नमूना पेश करता है तो आया वा नमूना अदब के जुम्रे में आता है की नहीं इसी पहचान और सनाक्त के अमल को हम अदब की पहचान करते हैं जब कोई आर्टिस्ट अपने आर्ट का कोई एक नामूना पेश करता is तो वह जो नामूना है वह अदब के पेचान पर सिर हासिल भहस किया गया है और पूरा जोर इस बात पर दिया गया है कि हर अदब का ना मौयारी होना जरूरी है और ना ही तहरीर का अदवी होना जरूरी है कोई भी फंकार तहरीरी शकल में अपना अदवी ने गारिस पेश करता है जिसका मटाला से गारी के अंदर सुरूर वाइनबसाट की वैदा होती है और गारी इस से एक तरह की आसूदगी मحसूस करे वो तमाम तहरीर अदब के ये एक मिनट वो तमाम तहरीर अदब के जमरे में सामिल हो जाती है ठीक है, अब अगले सवाल की तरफ चलिए यहां पर देखिए अदब के जुम्रे में श्रामिल हो जाती है ठीक है अब आईए तवील सवलात की बात आती है यानि की दिर गुत्रिया प्रस्ण की बात आती है ठीक है जिसमें लंबा लंबा इंसर लिखना होता है तो जो सबसे पहले सवाल है वह यह है कि डॉक्टर को दिर गुत्रिया प्रस्ण यानि की मुख्तसर सवलात में भी पूछा था अब यह तावील सवलात में पूछा है तो इसका लंबा इंसर होगा कम से कम दो पेज़ का ठीक है तो अब चलिए इसका भी जवाब देख लेते हैं वहीं लंबा चोड़ा उनकी तनकीद निगार इस वरो में एक मुम्ताज हैसियत के हामिल है उन्होंने अपने मकसुस तनकीदी असूल के जरिये शेर वादब फिक्र नजर की वसाथ और सफाफी बखसी है इसलिए अब्दुलमगनी के तनकीदी खिदमात को नजर अंदाज नहीं किया जा सकता है ठीक है तो इनके बारे म मौला अब्दुलरौफ एक मसहूर आलें दीन थे ठीक है उन्होंने इबतदाई तालिम गाउन ही हांसिल किया और साथ में ऑसरी तालिम भी हासिल checks है ठीक है और साथ में अस्री तालिम हासिल किया ठीक है से मार्ड़ occurring मॉडरन सिक्छा भी यह चुनांवधर प्तना नियंश्टी से अंग्रेजी मजमून में आन और सोरे में किया और पक्टना को पह। थो conspiracy क्षे ने वह लिए न्यूआ यह ने अपनी मुलाजुम्म को म कंबल किया वहां पर उन्हों से सबक दोस हो गए और वहीं से रिटायर्मेंट हो गया उनका ठीक है उर्दु तनकीद के तालुक से अब्दुल्मग्णी ने शेर वदब के मुक्तलिफ इसनाफ के बारे में अपने तनकीदी नजरियात पेश किये हैं तहकीक वो तनकीद में उन्होंने एकबाल की शायरी को हो अपना खास म formidable बनाया है ठीके तनकीद वो तनकीद में किसकी शायरी को तो अकबाल की शायरी को ह disruption बनाया है ठीक है तनकीद Walk पर अब्दिलमुग्णी ने तक्रीबन 20 किताबे लिखी हैं ठीक है कितनी किताबे लिखी हैं तनकीद के टॉपिक पर 20 किताबे जिन्दगी और अदब के तालुक से उनका एक खसूसी तामीरी नुक्त नजर था जिसे उन्हों ने कामियाबी के सांथ तहरीर का जामा पहनाया उनकी एहन तरहीं तनकीदी तसानिक में अकबाल और आलमी अदब मौयार वगदार तफ्किल जदीर जादू एतेदार और नुक्त नजर वगएरा है ठीक है तो यह हो गया आप लोग का इंसर अब यहां से दूसरा सवाल स्टार्ट होता है कि अदब के पहचान के हवाले से अदब के तालुक से मुखतलिफ नजरियात बियान कीजिए ठीक है तो यहां पर अदब के तालुक का मुखतलिफ नजरियात पेश करना है आप लोगों चलिए यहां से जवाब इस्टार्ट है कि अदब की पहचान के हवाले से अदब और उसके तारिफ के बारे में कई एह बहुत important important नजरियात पेस्किये हैं ठीके इस मदमून में अब्दलमगनी का एक नजरिया यह है कि अद्वियत के साथ मुख्तलिफ मौजवाद पर जो कुछ भी लिखा जाए वही अदब है ठीके यानि कि अद्वियत के साथ अदब के साथ मुख्तलिफ मौजवाद पर अलग थीओं में अदब के स्लूप में लिखिए हुई हर नुए की तहरीर को अदब के जुम्रे में ही रामिल किया गया है ठीक है आगे मैं पढ़ती हूं कि अदब के पहचान के हवाले से एक दूसरा नुक्ता नजरिया है कि अदब रसल एक खास इसम की तहरीर का नाम है और अदब के कुछ खास मौजवात और हैयत हर जमाने में मौजूद रहे हैं जिनका इजहार चंद असनाफ में होता भी रहा है चुनांचा उन असनाफ में जो कुछ भी लिखा जाए वही अदब है और जो तहरीर उन असनाफ से बाहर है वह अदब के जुम्रे में नहीं है ऐसे अफसाना नाविल ड्रामा और शायरी वगड़ा ठीक है चलिए ये भी मैं पढ़ देती हूं आप लोगा कि अदब का मौयार मताइन करने के लिए एक मुकमल नमूना अदब को तारीफ के साथ वाज़ी करने की जरूरत है इसलिए अभी मानना पड़ेगा कि अदब के अनासिर तरकीबी दो हैं एक फिक्र और दूसरा फन और एक मुकमल अदबी तखली की उसी वक्त बेरूए कार आ सकती है जब में जब उसमें उस दर्जा के फिक्र वफन को पेश किया गया हो और मजीद यह उस तहरीर में फिक्र वफन दोनों की हम आहंगी भी पैदा हो जा अखलाकी कद्रों को फरोग पाने का मौका मिलेगा अखलाकी कद्रों को फरोग पाने का मौका मिलेगा यह हो गया आप लोग का एंसर अब बात आती है तीसरे सवाल की तरह इसको भी फटफट देख लेते हैं उर्दू अदब में तनकीदी रिवायायत का जायजा लीजिए अब यहाँ पर उर्दू अदब में आप लोगो को क्या करना है तनकीद की रिवायत का ओवर वियू करना है उसका जाइज़ा लेना है ठीक है तो चलिए यहाँ से जवाब फटफट देख लेते हैं उर्दू अदब में तनकीद की रिवायत उसी कदर कदीम है जिस कदर तखल तो नहीं कह सकते हैं लेकिन तनकीद के ब स्थक्रों में रश्वराय के कलाम पर जो तब्सरे की गए एनें हम तनकीद के जमरे में रख सकते हैं थीकिसे आगे मैं पड़ती हूं तनकीद दरशल अब़ी तरियरों की खोमियों को फोही कहते हैं देखिए अप को बताई ना कि तनकीद जो होता है उसका मतलब क्या होता है उसका मतलब होता है जाँच परख करना कि उसमें क्या खोबी है क्या खामिया है या कि क्या गलत है क्या सभी है क्या गलत है इसकी जाँच के खामियों पर ज्यादा रहती है खुवियों पर कम और हम अपने इस को तानजरी को तनकीद का नाम दे देते हैं जब कि होना या चाहिए कि अद्वी नगारिस के महासन को भी तनकीद के जुम्रे में रखा जाए चुनांच हम विज़ा तोर पर यह कह सकते हैं कि अर्दू अ कईद का बाजबता फनी आगाज हाली की किताब मुकदमा शेर वशायरी से होता है ठीक है अर्दू में तनकीद का आगाज यानि के शुरुवात कहा से होता है हाली के किताब से क्या नाम था उनका मुकदमा शेर वशायरी इन्हीं के किताब से क्या होता है तनकीद की पर शायरी की चंद खामीयों की तरफ एशारा कियाथ और शायरी की इसला के लिए चंद मुफीद अदो भी मुशूरे दिये थे ठीकिए ये जो किताब था इसमें जो हाली की है ये जो की एक शायर है उन्हों पर आ गई इस प्रोफेसर कलीम الدین एहमद ने अर्दू शायरी पर एक नजर और अर्दू तनकीदी पर एक नजर जैसी तनकीद किताबे लिखी उसके बाद आल एहमद सुरूर प्रोफेसर इहतशाम हसीन और और डक्टर अब्दूलमगनी वगरे ने अर्दू तनकीद की सुर्माया में ना स प्रफाफित का सिल्फला जारी है तो यह हो गया है तो यह था आप लोगों का अदब की पहचान नाम के चैप्टर का ओल कोशेर इंसर जिसको आप लोग एक एक करकर देख लिए और समझ भी गए कोई भी कमफियोजन हो आप हमें कमेंट करकर पूछ सकते हैं वीडियो अच नेक्स वीडियो में नेक्स टॉपीक के साथ तब तक के लिए जैहिंद और खुदा हाफिज